असलाम लेकुम स्टोनर स्टार करते हैं आज का लेक्चर भी स्पिल रखते हैं फ्रेक्टर नबर फाइव फॉली नॉमियल ठीक है इसमें हम दिसकस करेंगे इस पूरे चप्टर में डिसकस्ट किस टोपिक पे यह मैंने सारे ब्रस जो आपको बताया यह हैं पूरे चप्टर में इन ही टोपिक्स पे ठीक है और पॉंस्टर बैडियेबल लिट्रल यह अलजिब्रिक एक्सप्रेशन और कोफीशेट नॉमियल प्लों इंडिगरी ओंडि जो counting वाली नुमेरिकल वैल्यू है जितनी भी नुमेरिकल वैली जैसे 1, 2, 4, 5, 9, 12, 15, 19 यह क्या है यह सब ? यह सारा क्या है ? constant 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 किसको कहा जाता है counting वाले जितनी भी वैल्यू जितनी भी है वह सब कहा है constant ठीक है variable कहा है अब हमारे पास a to z जो है a to a से लेके z तक जो अल्फा बेटी कहा है उसके अधर आते है x y z क्या होते है एक्स वाय जड यह तीन जो वर्ड़्ज है यह क्या होते है वैरियबल खेक है यह वैरियबल अब लिटरल क्या है अब देखे एक्स प्लस बी वाई प्लस सी जड़ प्लस अगे कुछ भी आफ इसेपल कर लें यहाँ पर जैक से एक्स है यहाँ पर फर्स कर लें कि जी वाई है ठीक है इनके साथ जब तू यूज़ यूज और या वेरियेबल भी आ रहा है उसके साथ जो वेरियेबल के साथ जो भी आपके पास अलफ़ाबेटिकल वैल्यू आ जाती है ऐसे वह क्या है लिटरल यह जो चीज़ नहीं यह लिटरल है X, Y, Z के साथ जो भी alphabetic value आपके पास लिटरल आ जाती है वो क्या है आपके पास लिटरल ये चीज X के साथ लिटरल के है A Y के साथ लिटरल के है B Z के साथ लिटरल के है C यहां बे Y है ये क्या है लिटरल है Y के साथ जो alphabetic value या term हम आ रही है कि क्या है जी हैए यह क्या है लिटरल ठीक है यह जो चीजे यह आ जाती है लिटरल में ठीक है आपको प्रिपडेल भी अडीटने ब्लानियू न्टि Für आपको आपको चैडेल धी बता दिया वेरिएबल टेल भी अलजंब्डिक एस्प्रेशन में क्या होता है constant value for example 3y 4z कुछ भी फर्ज कर लें कुछ भी मैंड में explain example दें सकते हैं यहाँ पर 8y आजाता है कुछ भी जिसमें numerical value और जिसमें numerical value और variable इकठे दिये होए और plus minus को भी multiplication shape में हो सकता है यह प्लास माइनस ग्वियन किसी भी शेप में यह चीज़ें हो सकते हैं plus में भी माइनस में coefficient किस चीज़ को कहा जाता है coefficient इस चीज़ को कहा जाता है जब variable के साथ यह देखे वारियेबल मारे पास क्या है यह x y z है तीन words है जो alphabetic में जो variable की term में आते हैं ठीक है variable क्या है x y z अब इनके साथ कोई भी numerical value कोई भी constant value साथ दी गए यह एट कर लेसको साथ दी गए जो value variable के साथ कोई भी numerical value दी गए यह उसको कहते है इस चीज़ को कहा जाता है coefficient variable के साथ कोई भी numerical value दी जाती है तो उसको कहा जाता है coefficient ठीक है को जो हॉली नॉम्यल क्या है हॉली नॉम्यल में आपके साथ बी अर्टमी आसकती है जैसे हॉली नॉम्यल में आपके पास x x y 4 या कोई थ्रूमद है set ही जा सकती है ऐन escol हिसले के अपगे और में यह फिक्षन के बगार भी चीजagarा सकती है जा सकती है जो भी आपको इस तरह की वैलियू फर्स कर ले है यहाँ बर 2 कुछ 2 है यह फर्स कर ले है जो भी आपके बगार ओर polynomial ठीक है चाहे वो उसकी power जो उसकी degree है वो plus में है चाहे minus में है किसी shape में भी है वो आपके पास क्या है polynomial है ठीक है अब degree of polynomial क्या है degree of polynomial क्या है अब यह देखे 2xy plus 3 y z 2 4 3 ठीक है degree किसी जो जाता है जब variable के उपर कोई भी power दी जाये कोई भी numerical value लिखी जाये उस चीज़ को इस चीज़ को कहा जाता degree ठीक है इस power को x के उपर कोई भी power अब देखे y के उपर कुछ भी नहीं गया जब किसी भी variable के उपर कोई भी degree ना दी गई हो वहाँ पे क्या consider किया जाता है मायड में 1 ठीक है अब ये देखें ये चीज़ें ये के ओपर क्या डिगरी है 4, Z के ओपर क्या डिगरी है 3 ठीक है अब जब इन चीज़ों को एड किया जाता है इनके दर्मयार में कोई भी between, इनके between कोई नहीं पेजिए नहीं को जापर में को प्लस कर एक vors ये क्या बनेगा 7 और ये प्लस कर गुए जाता है अज़ कि को फीक कि आधा सेमें ऑक्रदंकर स्कुन। जो हमारे पास अचीज़ होता है, वो क्या है? डिगरी ओफ पोलिनोमियल, ठीक है? यह आपका इस सब्सक्राइब का इंट्रॉडडक्शन था. उसके आगे कुछ और चीज़े भी है इसमें आजाता है, उसमें आजाएगा लीनियर आजाएगा ठीक है? लीनियर आजाएगा भ यह बिताया जाएगा यह पॉलिनोमियल है यह नहीं है इस तरह के कुस्सट्स आजाएंगे उसके बाद ऊसको सेप्राइड करेंगे लीनियर एक वाडिरेटीक है यूबीक है यूबाइक कौडरेटीक है इस चीज़े को इन फोर्म्स को यूज के जाएगा अगली है फाइफ आप हम करेंगे exercise 5.1 चाहर करते हैं चप्र नूमर 5 एक्सराइज नूमर 5.1 राइट दा कोस्टेंट गीवन दा एक्स्प्रेशन ठीक है वो हमें फाइट करने के लिए कह रहे है constant value, constant value वहने आपको बताया थी जो भी counting वाली value है numerical value कोई भी है जो आपको variable के बगार, variable के बगार, literal के बगार कोई भी उसने value numerical अलग से दी है जैसे ये कोई भी variable literal value के साथ नहीं है वो आपके पास क्या होगी constant value ठीक है तो first question क्या है हमारे पास 3x plus 4, यहाँ पे constant value क्या आएगी हमारे पास, यहाँ पे हम लिखेंगे constant ठीक है, क्या आएगी यहाँ पे constant value आएगी 4 कोई भी variable और कोई भी literal value टर्म इसके साथ नहीं है second वाला question हमारे पास क्या है 2x cube minus 1 इसमें constant value हमारे पास क्या आएगी, कोई foreign sign हमारे kapास constant value के साथ है अगर तो plus है अब plus sign लगाए यहां ना लगाए, कोई फरक नहीं पड़ेगा अगर minus का साइन ہے constant value के साथ, हल लिक constant value के साथ हो आपने साथ कोज़ख करनaa है यहां पर constant value आपके पास क्या आएगी constant value आपके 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 आएगी minus one ठीक है second वाला question भी complete होगा अब third वाले question की साइट पर आगा है 5y plus 2x अब देखें यहां पर कोई भी numerical value separate नहीं दीवी उसने कोई भी constant value उसने अलाग से नहीं दीव इसके five के साथ भी variable है और two के साथ भी variable है तो यहां पर कैस क्या आएगा यहां पर constant value क्या हैगी जीरो जहां पर कोई भी आपके पास constant value नहीं निकली वहां पर आपके पास क्या आएगी जीरो ठीक है अब four वाला question है four वाले question में क्या value हमारे पास seven y square minus eight ठीक है constant value क्या हाईगी हमारे पास constant value मारे पास आएगी minus eight ठीक है यह हमारा होगा first part complete five point one का first part complete होगे अब हमने करना है second part second part में sketch already ready है ठीक है second question में second question start करते हैं जिसमें उन्हें क्या value करने के लिए दिया हुआ है write the variable taken in the equation equation में आपको first of all बता दो को क्या है जैसे इस टर्म में equation होगी आपको पास जिसने is equal के साथ zero दिया होगा ठीक है कोई बी is equal के साथ उसने zero दिया होगा zero के साथ कोई जो भी equation इस term में होगी वो क्या होगी आपको पास equation की shape में होगी अब हमने जैसे यह हैं यह equation नहीं है ठीक है इसको हमने find करना होता है इस shape में जो चीज होती है जो उसने value term दी होती है इस शेप में जो होती है जिसकों में find करने होती है ये equation एक्योएशन कहलाती है ठीक है अब हमने सब्सक्राइब करना है variable variable मैंने आपको क्या कहा था था alphabetical value में जो भी x,y,z,z यह हमारे पास कहा है variable ठीक है हमारे पास देखे x, y, z है या नहीं है variable किस चीज़ को कहते है x, y, z ठीक है यहाँ पे हमारे पास क्या given है y यह हमारे पास क्या आएगा variable अब इस चीज़ में क्या है हमारे पास variable second question में y plus x is equal 3 यहाँ पे variable क्या find होगा यहाँ पे variable find होगा x, y y, किस चीज़ को शोग करते है यह देखें इस चीज़ को प्लस को चाहे आप प्लस लगा लेचाए कोई भी साइड ना लगाए को फरक ने ही बढ़ेगा ठीक है यहाँ पे क्या देगा arrange कर के लिखे आप y, z भी लिख सकते हो y, z भी लिख सकते हो ठीक है, variable हमारे पास दो थे, यहाँ पे इस question में, ठीक है अब हमने third question करना है x square minus 2 minus 1 is equal 0 यहाँ पे variable के value के आएगी यहाँ पे variable के value आएगी x, यह देखे, x है, यहाँ पे भी x है, two time x है, हमने two time नहीं लिखना है, इसको अपने one time ही write करना है, ठीक है फूर्थ वाला question है, second part का 7 y square minus 2 y plus 3 is equal 0 variable लिखा जाएगा यहाँ पे, variable आपने write करना है, उसके बाद हमारे पास जो variable के term आएगी, जो उसको find करना है, तो हमारे पास क्या given है, y थीक है, इसको आपने power के साथ नहीं लिखना है, क्यों नहीं लिखना है, क्यों नहीं लिखना है, जो इसको variable ही बताएगे, यह हमारे हो गया, two questions complete, 5.1 अब आज थर्ड वाले question पर ठीक है, जिसमें इसको find करने के लिखना है, write the literal used in the equation, ठीक है, अब मैंने आपको बताया था, variable के साथ, constant value, variable के साथ, कोई भी alphabetic value जो attach होगी, इस term में भी attach होगी, variable के साथ, जो भी alphabetic value आपके साथ, आपके पास given होगी, वो क्या होगी, literal, ठ ठीक है, अब start करते है question, अब हम आपके question क्या है, a square plus bx, sorry, a x square plus bx plus c y, c minus y is equal 0, ठीक है, अब यहाँ में आपके variable के साथ, कोई सी टर्म alphabetic जो है, attach हो, a है, x के साथ, कोई सी टर्म attach है, literal में, b, ठीक है, हम यहाँ में क्या लिखा जाएगा, literal, literal, l, i, t, e, r, a, l, literal क्या आएगा, हमारे पास, a, b, c, कोई b value alphabetic के इलावा, x, y, z के इलावा, sorry, x, y, z के इलावा, जो भी आपके पास alphabetic value given है, वो आपकी क्या है, literal है, ठीक है, second वाला question है, c, x square plus d, x is equal 0, ठीक है, यहाँ पर literal क्या आएगा, हमारे पास, यहाँ पर literal हमारे पास आएगा, c, d, x के साथ क्या alphabetic value given है, c, x square के साथ c था, x के साथ क्या था, d, हमारे पास literal में आगया, third question है, हमारे पास, जिसकी value हमारे पास है, b, x plus d is equal 0, अब यहाँ पर literal हमारे पास क्या given है, x के साथ variable के साथ क्या alphabetic value given है, हमारे पास b, d, जो literal में count हो लिया, ठीक है, x, y, z के लावा कोई भी आपके पास alphabetic value given है, वो आपके पास literal है, ठीक है, fourth question है, a, y, a, y square plus d is equal 0, यहाँ भी क्या लिखा जाएका literal, is equal a, d, ठीक है, क्या आगया, हमारे पास a, d, यह मारे पास हो गया fourth वाला question, है, ठीक, अब हम अर्बास third, three question, five point one के complete हो गया, अब हमने आना है, fourth वाले question की साई रुपे, जो इसमें हमने आपको बताया था, जो भी आपके पास plus, minus, multiply, division, fiction, non-fiction, main, over, और without over के पाँ गयर, जो भी आपके पास value, जिसमें है, variable भी हो, constant value भी हो, ठीक है, variable, constant, value दोनों हो, उसके बाद वो over में हो या, fiction में हो, किसी भी shape में हो, आपके पास क्या होगी, polynomial, ठीक है, अब हमने इस पूरे part में ये बताना है, कि polynomial है या नहीं है, ठीक है, ये हमने बताना, statement क्या given है, हमारे पास, separate the polynomial expressions and expressions that are not polynomials, ठीक है, अब देखे, ये हमारे पास किस में है, x square plus x minus 1, ठीक है, इसकी कोई भी degree आपके पास minus में नहीं है, यहाँ देखे, जो उसकी power है, वो plus में है, यहाँ पे भीवान है, वो भी plus में है, over में भी या, fiction में तो कोई इसकी value नहीं है, कोई इसकी term minus में है, या over में तो नहीं है, तो ये क्या होगा, अगर कोई value आपके पास negative point में, आगे questions आएगे, वहाँ पे आपको explain कर दोंगी, यहाँ पे देखे positive में है उसकी power, यहाँ पे भी वान है, और यहाँ पे over में भी कोई value नहीं है, यहाँ पे क्या होगा, यह क्या होगा हमारे पास, polynomyia, polynomyia, ठीक, second question आजए, second question में क्या है हमारे पास, यह पोड़ी इसकी जो power है, वह हमारे पास किस में है, positive, positive, plus में, यह भी plus में, यह भी, यह भी, कोई भी minus में नहीं है, यह over में नहीं है, तो यह भी क्या होगा, polynomyia, ठीक, आप, अब देखें, इसकी जो power है, third question जो है, मारे पास, वो क्या है, x minus 2, plus y, plus 7, अगर हम इसका इसको प्लस में लेके जाते हैं तो इसकी वैल्यू किस में यह देखें यहां पर लिखी जाएगी एक्स यह देखें नीचे जाते हैं इसको ओबर में लेके जाएगे तो यह किस में चले जाएगी ओबर में चले जाएगी ओबर में चले जाएगी ओबर में चले तो आपके पास नोटपॉलिणो़ मैं प्यूं को इसकी जो डिग्री में और जर्गेटिभ वेव में ठीक है तो यह क्या होगा नोट student कि पॉलिणोमिया कर sow América कि अब यह देखें यह भी क्वेस्तर जो है यह हमारे पास किसमें और में ठीक है x over y square plus 1 minus y square over x यह वाली चो टम है यह हमारे पास fiction और over में है ठीक है यह देखें जो आपके वास value fiction या over में या negative point of view में होगी वो क्या होगा not polynomial ठीक है not polynomial यह हमारे हो गया fourth question complete question number fourth वाले part का question number five है हमारे पास अब वो क्या है हमारे पास x cube minus x square plus y minus one ठीक है अब इसकी power देखें कोई भी आपके पास negative point of view में नहीं है negative way में नहीं है over में यानि fiction में भी कोई नहीं है x cube minus x square plus y plus minus one तो यह क्या होगा polynomial polynomial ठीक है क्या होगा बड़े पास यह polynomial ठीक है अब यह हमारे पास आ गया फॉर्थ वाला question थी sorry five वाला question अब हमने करना है इसका six वाला question start जो है four वाले पार्ट का last question जो हमारे पास है x four plus x square plus five x plus one over two अच्छा मैंने आपको यह कहा था कि कोई भी आपके पास variable की जो power है वो minus में या कोई भी वैल्यू आपके पास variable और constant value दोनों इकठी किसी भी शेप में over में हो तो आपके पास वो होगा not polynomial अब यह जो है यह polynomial क्यों है मैं आपको यह भी बिताती है यह polynomial क्यों है देखें इसकी जो है one over two यह over में है लेकिन इसके साथ यह हली constant value है अगर इसके साथ कोई भी variable होता over में यानि fixture में इसके साथ two के साथ कुछ भी value आपके पास attach होती है ठीक है variable के साथ constant value के साथ variable भी होता तो यह होता not polynomial ठीक है यह polynomial क्यों है क्योंकि इसकी just यह जो value है one over two यह highly constant value है ठीक है यह highly constant value की वज़ा से कोई भी power इसकी minus में नहीं है highly constant value इसकी over में है तो इस वज़ा से यह क्या है polynomial ठीक है अब यह हमारे हो गया इस exercise के four questions complete four part complete हो गया अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगते है इसको लाइक करें शेयर करें शेयर करने के साथ आपने subscribe भी करने के साथ आपने bell icon को लाजबी प्रेस करने ताके जो भी नहीं वीडियो अप्लोड हो सबसे पहले आपको